नमस्कार बच्चों। बच्चों, उम्मीद है आप अपने स्थान पर स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। बच्चों, आज हम जो अध्याय पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है कानून और सामाजिक न्याय। ये कक्षा आठ का अध्याय दस है। जब हम अध्याय का नाम लेते हैं कानून और सामाजिक न्याय, तो हम सोचने लग जाते हैं कि कानून और सामाजिक न्याय का आपस में क्या संबंध है। अगर हम बात करें तो हम इस अध्याय के जरिए ये देखने का प्रयास करेंगे कि क्या जो कानून बनाए गए हैं वो समाज के सब वर्गों के लिए सही रूप से बने हैं या उनका गलत उपयोग हो रहा है। अगर हम उदाहरण के तौर पर ये देखें कि जो मजदूरों को एक प्रकार से जो मेहनताना या मजदूरी मिल रही है, क्या वो उनको सही मिल रही है या नहीं मिल रही है। इसके साथ हम ये भी देखेंगे कि ये जो कानून बनाए गए हैं, चाहे वो मजदूर की मजदूरी से संबंधित है, क्या वो सरकार के द्वारा सही रूप से क्रियान्वित किए जा रहे हैं या नहीं किए जा रहे। और हम ये भी देखेंगे कि जो विदेशी कंपनियां भारत में आती हैं, क्या वो सही तरीके से काम करती हैं या नहीं करती हैं, या उनके भीतर या उनके अंदर कुछ ऐसी ढील रहती है जिसकी वजह से यहाँ के लोगों को भी नुकसान पहुँचता है और यहाँ जो पर्यावरण है उसको भी नुकसान पहुँचता है। हम यहाँ पर जो उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस त्रासदी हुई थी, उस घटना के माध्यम से इस बात को हम पढ़ने का प्रयास करेंगे। बच्चों, आपने एक अध्याय पढ़ा था पीछे जिसका नाम था बाजार में एक कमीज। उसमें आपने देखा था कि किस प्रकार जो कपास पैदा करने वाला किसान है और किस प्रकार इरोड के बाजार में जो बुनकर हैं और किस प्रकार जो निर्यात कारखाना है जहां पर मजदूर काम करते हैं, हमने देखा था कि वहां पर लगभग सभी का शोषण हो रहा है। ये जो शोषण है केवल उन्हीं लोगों का नहीं, सिर्फ मजदूर का ही नहीं, जो उत्पादक है, जो उपभोक्ता है, उसका भी शोषण हो सकता है।
अब ये जो शोषण को रोकने के लिए कुछ कानून बनाए जाते हैं और हमने ये देखना है कि क्या जो सरकार है इन कानूनों को सही रूप से लागू करने में सक्षम है या नहीं। आइए हम एक बाजार की स्थिति को देखते हैं। बाजार में क्या होता है, जो भी निजी कंपनियां होती हैं, जो भी कारोबारी होते हैं, जो भी व्यवसायी होते हैं, वो अपना ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाना चाहते हैं और इस मुनाफे के चक्कर में वो ये देखते हैं कि मजदूरों को जो वेतन है वो कम दिया जाए और इसके लिए वो कई प्रकार के हथकंडे अपनाते हैं और मजदूर को सही मेहनताना या मजदूरी मिल रही है या नहीं मिल रही, इसकी उन्हें कोई चिंता नहीं होती। तो ऐसी स्थिति में कई बार सरकार को ये चाहिए कि वो देखे कि ये काम सही हो रहा है या नहीं, और इसके लिए वो ये काम कर सकती है कि जहाँ पर मजदूरी या मजदूर काम कर रहे हैं वहाँ पर जाकर के उन स्थलों का दौरा करे, सूक्ष्म निरीक्षण करे और ये पाए कि क्या जो मजदूर जो काम कर रहे हैं उनको सही मजदूरी मिल रही है या नहीं मिल रही है। इसके लिए अभी क्या किया गया है, हाल में एक कानून भी बनाया गया है, न्यूनतम वेतन मजदूरी का कानून बनाया गया है। इसके तहत क्या है कि एक मजदूर को कम से कम एक निश्चित वेतन जरूर मिलना चाहिए और अगर उस निश्चित वेतन से कम उसको वेतन मिलता है तो वो कानून की शरण ले सकता है। जिस तरह मजदूरों को सुरक्षा प्रदान करने के लिए न्यूनतम वेतन का कानून बनाया गया है, उसी तरह बाजार में उत्पादकों और उपभोक्ताओं के हितों की रक्षा करने के लिए भी कानून बनाए गए हैं। इन कानूनों के जरिए मजदूर, उपभोक्ता और उत्पादक तीनों के संबंधों को इस तरह संचालित किया जाता है कि उनमें से किसी का शोषण न हो। आइए हम कुछ कानूनों की बात करें, जैसे न्यूनतम मेहनताना कानून। इसमें यह निश्चित किया गया है कि किसी का भी मेहनताना एक निर्धारित न्यूनतम राशि से कम नहीं होना चाहिए। कार्यस्थल पर पर्याप्त सुरक्षा व्यवस्था का इंतजाम करने वाले कानून, उदाहरण के लिए चेतावनी अलार्म, आपातकालीन द्वार आदि सही ढंग से काम कर रहे हों। चीज़ों की गुणवत्ता निर्धारित मानकों के अनुरूप होनी चाहिए, यह बताने वाले कानून, उदाहरण के लिए विद्युत उपकरण सुरक्षा मानकों के अनुरूप होने चाहिए। जरूरी चीज़ों जैसे चीनी, मिट्टी का तेल, अनाज आदि की कीमतों को नियंत्रण में रखने वाले कानून। ऐसे कानून जो फैक्ट्रियों को हवा या पानी में प्रदूषण फैलाने से रोकते हैं।
कार्यस्थल पर बाल मजदूरी को रोकने वाले कानून, मजदूर यूनियन या संगठन बनाने से संबंधित कानून। लेकिन कानून बना ही देना काफ़ी नहीं होता। जो कानून बनाए गए हैं, क्या वो सही ढंग से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे, ये भी सरकार को देखना चाहिए। सरकार को देखना चाहिए कि जो कानून बनाए गए हैं उनको लागू भी करे और साथ-साथ जो चीज़ लागू की गई है उसकी निगरानी भी करे, ताकि जो काम है वो सही ढंग से हो पाए। इन कानूनों को बनाने, लागू करने और कायम रखने के लिए सरकार व्यक्तियों या निजी कंपनियों की गतिविधियों को नियंत्रित कर सकती है ताकि सामाजिक न्याय सुनिश्चित किया जा सके। इनमें से बहुत सारे कानूनों का जन्म भारतीय संविधान में दिए गए मौलिक अधिकारों से हुआ है। उदाहरण के लिए, शोषण से मुक्ति के अधिकार का अर्थ है कि किसी काम को भी कम मेहनताना पर काम करने या बंधुआ मजदूर के तौर पर काम करने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। संविधान में भी यह कहा गया है कि 14 साल से कम उम्र के किसी भी बच्चे को किसी कारखाने या खदान या किसी अन्य खतरनाक व्यवसाय में काम पर नहीं रखा जाएगा। सन 2001 की जनगणना के मुताबिक भारत में 5 से 14 साल की उम्र के एक करोड़ 20 लाख बच्चे विभिन्न व्यवसायों में नौकरी करते हैं। इनमें से बहुत सारे बच्चे खतरनाक व्यवसायों में हैं। 2006 के अक्टूबर महीने में सरकार ने 14 साल से कम उम्र के बच्चों को घर, ढाबों या रेस्तरां में या चाय की दुकानों आदि में नौकरी पर रखने की प्रथा पर पाबंदी लगा दी थी। बाल मजदूरी रोकथाम अधिनियम में संशोधन करके अब यह प्रावधान किया गया है कि इतने छोटे बच्चों को नौकरी पर रखना एक गंभीर अपराध है। अगर कोई व्यक्ति इस कानून का उल्लंघन करता है तो उसे तीन माह से दो साल तक जेल की सजा और दस हजार से बीस हजार रुपये तक का जुर्माना हो सकता है। केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों को निर्देश दिया है कि वे घरेलू नौकर के तौर पर काम करने वाले बच्चों को मुक्त कराने और उनके पुनर्वास के लिए योजना बनाएं। अभी तक महाराष्ट्र, कर्नाटक और तमिलनाडु केवल इन्हीं तीन सरकारों ने ऐसी योजनाएं प्रकाशित की हैं। इस कानून के पारित होने के एक साल से भी ज़्यादा समय बाद आज चौहत्तर प्रतिशत घरेलू बाल मजदूर 16 साल से कम उम्र के हैं। आइए बच्चों, अब हम जो भोपाल गैस त्रासदी हुई थी उन्नीस सौ चौरासी में उसके बारे में पढ़ें और साथ ही ये भी देखें कि किस प्रकार एक विदेशी कंपनी उसके लिए जिम्मेदार थी।
बच्चों, आपको पता ही होगा शायद, या आपने किसी से सुना ही होगा कि दो तीन दिसंबर रात की बात है उन्नीस सौ चौरासी की। दो तीन दिसंबर को मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जो दो तारीख थी दिसंबर की वो जाने वाली थी और तीन दिसंबर आने वाली थी, और रात को ही होता है, पता है आपको, बारह बजे के बाद तारीख बदलती है। अब लोग घरों में सो रहे थे बेसुध, अपनी वो तो नींद पूरी कर रहे थे, लेकिन अचानक क्या हुआ कि उनको अपने शरीर में कुछ हरकत महसूस हुई। उनको ऐसे लगा जैसे वो सांस नहीं ले पा रहे हैं। वो उनको लगा वाकई में ही कहीं ना कहीं कोई समस्या हो गई है। वो भागे, इधर भागे उधर भागे, लेकिन जहां भी जाएं उन्हें सांस लेने में दिक्कत हो रही थी। सब लोग, सब तरफ हाहाकार मचा हुआ था, क्या हो गया, क्या हो गया। बच्चों, आप सोच रहे होंगे क्या हुआ। वास्तव में क्या हुआ था कि भोपाल के अंदर, हम भोपाल की बात कर रहे हैं जो मध्य प्रदेश की राजधानी है, वहां पर एक कंपनी या एक फैक्ट्री लगाई गई थी कीटनाशक दवाइयां बनाने वाली। और ये जो कंपनी थी वो अमेरिका की कंपनी थी जो यहाँ भारत में 1978 में स्थापित की गई थी। अचानक क्या हुआ था दो तीन दिसंबर की रात को कि उस फैक्ट्री से जो जहरीली गैस थी उसका रिसाव होना शुरू हो गया था और वो जो गैस थी बहुत ही हानिकारक थी और इसी वजह से जैसे ही वो लोगों के नाक से फेफड़ों में पहुंची तो उनके लिए सांस लेना बड़ा मुश्किल हो गया। और ये जो उनको सांस लेने में समस्या आई उसकी वजह से बहुत से लोग मारे गए और आज भी उसका प्रभाव हमें देखने को मिलता है। उस समय के जो लोग हैं उनको शरीर में बहुत सी ऐसी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है जिसकी वजह वो जहरीली गैस थी। अब कुछ वहाँ के जो लोग हैं वो अपनी आप बीती किस तरह बताते हैं इस घटना के बारे में। इस दुर्घटना की चपेट में आने वाली अजीजा सुल्तान क्या कहती है? तकरीबन साढ़े बारह बजे मुझे अपने बच्चे की तेज खांसी की आवाज़ सुनाई दी। कमरे में हल्की सी रोशनी थी। मैंने देखा कि पूरा कमरा सफ़ेद धुएं से भरा हुआ था। मुझे लोगों की चीखने की आवाज़ें सुनाई दी।
सब कह रहे थे, भागो भागो। इसके बाद मुझे भी खांसी आने लगी। लगता था जैसे मैं आग में सांस ले रही हूँ। आँखें बुरी तरह जलने लगी। तीन दिन के भीतर आठ हज़ार से ज़्यादा लोग मौत के मुँह में चले गए। लाखों लोग गंभीर रूप से प्रभावित हुए। जहरीली गैस के संपर्क में आने वाले ज़्यादातर लोग गरीब कामकाजी परिवारों के लोग थे। उनमें से लगभग पचास हज़ार लोग आज भी इतने बीमार हैं कि कुछ काम नहीं कर सकते। जो लोग इस गैस के असर में आने के बावजूद जिंदा रह गए, उनमें से बहुत सारे लोग गंभीर श्वास विकारों, आँख की बीमारियों और अन्य समस्याओं से पीड़ित हैं। बच्चों में अजीबोगरीब विकृतियाँ पैदा हो रही हैं। इस चित्र में दिखाई दे रही लड़की इस बात का उदाहरण है। यह तबाही कोई दुर्घटना नहीं थी। अमेरिका की कंपनी यूनियन कार्बाइड ने पैसा बचाने के लिए सुरक्षा उपायों को जानबूझकर नज़रअंदाज किया। 2 दिसंबर की त्रासदी से बहुत पहले भी कारखाने में गैस का रिसाव हो चुका था। इन घटनाओं में एक मजदूर की मौत हुई थी, जबकि बहुत सारे घायल हुए थे। सबूतों से पूरी तरह साफ था कि इस महाविनाश के लिए यूनियन कार्बाइड ही दोषी है, लेकिन कंपनी ने अपनी गलती मानने से इनकार कर दिया। इसके बाद शुरू हुई कानूनी लड़ाई में पीड़ितों की ओर से सरकार ने यूनियन कार्बाइड के खिलाफ दीवानी मुकदमा दायर कर दिया। 1985 में सरकार ने तीन अरब डॉलर का मुआवजा मांगा था, लेकिन उन्नीस सौ नवासी में केवल सैंतालीस करोड़ डॉलर के मुआवजे पर अपनी सहमति दी। इस त्रासदी से जीवित बच निकलने वाले लोगों ने इस फैसले के खिलाफ सर्वोच्च न्यायालय में अपील की, मगर सर्वोच्च न्यायालय ने भी इस फैसले में कोई बदलाव नहीं किया। यूनियन कार्बाइड ने कारखाना तो बंद कर दिया, लेकिन भारी मात्रा में विषैले रसायन वहीं छोड़ गए। ये रसायन रिस रिस कर जमीन में जा रहे हैं, जिससे वहां का पानी दूषित हो रहा है। अब यह संयंत्र डायो केमिकल नामक कंपनी के कब्जे में है, जो इसकी साफ सफाई का जिम्मा उठाने को तैयार नहीं है। बच्चों, भोपाल गैस त्रासदी से जो पीड़ित लोग हैं वो अभी भी मुआवजे की मांग कर रहे हैं कि उसका भुगतान कंपनी के द्वारा उनको किया जाए। आज आप देख सकते हैं उन्नीस सौ चौरासी में एक घटना हुई थी और अब 2020 है, लगभग 36 साल बीत चुके हैं, लेकिन जो पीड़ित लोग हैं उनको मुआवजा अभी भी नहीं मिला है। अब बच्चों, आप सोच रहे होंगे कि ये जो यूनियन कार्बाइड कंपनी थी ये एक अमेरिकन या विदेशी कंपनी थी, कि इस कंपनी ने भारत में ही कारखाना क्यों लगाया? अमेरिका से आई थी, अमेरिका में ही कारखाना लगा लेती।
बच्चों, क्या बात है कि या इसका एक प्रमुख कारण ये है कि जो भारत में मजदूरी है वो बहुत सस्ती है और इसलिए ये कंपनियाँ क्या है, काम करने के लिए या अपना उत्पादन बढ़ाने के लिए यहाँ पर कारखाने लगा लेती हैं, क्योंकि उनको पता है कि हमें यहाँ पर मजदूरी सस्ती मिलेगी, जिसकी वजह से उनकी लागत कम हो जाएगी। और साथ-साथ उनको ये भी पता है कि यहाँ के जो मजदूर हैं ज़्यादा घंटे काम करने के लिए भी तैयार हो जाते हैं और इसके साथ-साथ वो अपनी जो आवास जैसी सुविधाएँ हैं उनकी भी मांग नहीं करते, जैसा कि अमेरिका में होता है। अब अगर हम अमेरिका की फैक्ट्री या भारत की ये जो भोपाल गैस त्रासदी वाली जो यूनियन कार्बाइड कंपनी है, इन दोनों के बीच में अंतर देखें तो हम पाएंगे कितना ज़्यादा अंतर है। आइए हम उसको थोड़ा सा समझें। यूनियन कार्बाइड के भोपाल और अमेरिकी संयंत्रों में सुरक्षा व्यवस्था में फर्क जानने के लिए आइए हम कुछ चीज़ें पढ़ें। पश्चिम वर्जीनिया, जो अमेरिका में स्थित है, में कंप्यूटरीकृत चेतावनी और निगरानी व्यवस्था मौजूद थी। भोपाल के यूनियन कार्बाइड कारखाने में गैस के रिसाव के लिए केवल मजदूरों के अंदाजे के सहारे काम चलाया जाता था। पश्चिम वर्जीनिया में खतरा पैदा होने पर लोगों को सुरक्षित स्थानों पर ले जाने की व्यवस्था मौजूद थी, जबकि भोपाल में ऐसा कुछ नहीं था। अब आप ये सोच रहे होंगे कि भारत और अमेरिका या दूसरे देशों के बीच ये जो सुरक्षा मानक हैं भारत में क्यों कम दिखाई देते हैं, और साथ ही हम ये भी देख रहे होंगे कि जो यहाँ पर मुआवजा है पीड़ितों को जो दिया जाता है वो भारत में कम क्यों दिया जाता है। बच्चों, इसका एक प्रमुख कारण ये है कि भारत में बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है। बेरोजगारी आप समझ रहे हैं कि काम करने के लिए लोग तैयार हैं लेकिन उन्हें काम नहीं मिल रहा, और इसलिए वो क्या है कि कम दर पर काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं। और कई बार उनको ये भी पता है कि जहां पर वो काम कर रहे हैं वो जगह सुरक्षित नहीं है, पर फिर भी वो वहां काम करने के लिए तैयार हो रहे हैं। और उसका भी यही कारण है कि लोग लाइन में लगे हुए हैं, बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है और इसका फ़ायदा जो मालिक हैं वो उठाते हैं और मजदूरों का शोषण करते हैं। बच्चों, ये जो सुरक्षा खामियां थी उसको पूरा करने की जिम्मेदारी आखिर किसकी थी?
अगर हम बात करें तो ये ज़िम्मेदारी किसकी होती है? सरकार की होती है। सरकार का काम सिर्फ़ कानून को बनाना ही नहीं है, कानून को लागू करना भी, और वो जो कानून बनाए गए हैं, लागू किए गए हैं, क्या वो सही ढंग से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे, इसकी ज़िम्मेदारी सरकार की होती है। सरकार को निगरानी करनी चाहिए। अब वहाँ पर भोपाल के अंदर जो यूनियन कार्बाइड में ये हादसा हुआ, देखा जाए तो यूनियन कार्बाइड कंपनी की ज़िम्मेदारी तो है, क्योंकि उसने जो सुरक्षा इंतजाम थे वो सही नहीं किए थे, लेकिन सरकार को भी चाहिए था कि उसको देखना चाहिए था कि क्या वहाँ पर ऐसी कोई ढील तो नहीं है जिसकी वजह से कोई हादसा हो सकता था, और, और जो हादसा था वो हो भी गया। सरकारी अफसर इस कारखाने को खतरनाक कारखानों की श्रेणी में रखने को भी तैयार नहीं थे। इस कारखाने को घनी आबादी वाले इलाके में खोलने पर उन्होंने कोई ऐतराज नहीं किया। जब भोपाल के कुछ नगर निगम अधिकारियों ने इस बात पर उंगली उठाई कि 1978 में मिक उत्पादन कारखाने की स्थापना, मिक बच्चों जो वहाँ पर गैस थी उसका नाम था और इसका जो पूरा नाम है मिथाइल आइसोसाइनेट, इसलिए इसको हम मिक बोल रहे हैं। उत्पादन कारखाने की स्थापना सुरक्षा मानकों के खिलाफ थी, तो सरकार का कहना था कि प्रदेश को भोपाल के संयंत्र में लगातार निवेश चाहिए ताकि रोजगार मिलते रहें। सरकार की राय में यूनियन कार्बाइड से इस बात की मांग करना असंभव था कि वह साफ सुथरी तकनीक या ज़्यादा सुरक्षित प्रक्रियाओं को अपनाए। सरकारी निरीक्षक कारखाने में अपनाई जा रही दोषपूर्ण प्रक्रियाओं को बार-बार मंजूरी देते रहे। जब कारखाने में बार-बार गैस का रिसाव होने लगा और सबको यह बात समझ में आ चुकी थी कि कहीं कुछ भारी गड़बड़ी चल रही है, तब भी निरीक्षकों के कान पर जूं तक नहीं रेंगी। बच्चों, अगर हम इस प्रकार देखें तो जो निजी कंपनी थी जो या जो विदेशी कंपनी थी यूनियन कार्बाइड और भारतीय सरकार और उससे जो जुड़े हुए लोग थे, चाहे वो अफसर थे, अधिकारी थे, कर्मचारी थे, ये सारे के सारे लोग उसके लिए दोषी हैं। अगर मजदूरों के हितों की बात करनी है तो ये निजी कंपनी को या विदेशी कंपनी को और भारतीय सरकार को ये ज़िम्मेदारी लेनी चाहिए और आने वाले समय में इस प्रकार की कोई घटना या दुर्घटना या त्रासदी ना हो, उसको रोकने के लिए पहले से ही कुछ सक्षम उपाय करने चाहिए। बच्चों, इसके साथ-साथ जब हम इस यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री में जो गैस का रिसाव हुआ उसको पढ़ते हैं, उसमें कितने लोगों की जान गई उसको देखते हैं, उसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि पर्यावरण को भी बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है, क्योंकि जो जहरीली गैस थी उसका रिसाव हुआ, उसने आसपास की जो वनस्पति थी उसको भी नुकसान पहुंचाया और बाद में भी किस प्रकार हमने देखा कि वो जो कीटनाशक हैं या जो गैस है अभी भी धरती के नीचे समा रही है, धीरे धीरे रिस रही है और वहाँ पर क्या हो रहा है, जो पानी है धरती के नीचे से जो आ रहा है वो बहुत ही प्रदूषित है। एक प्रकार से देखें तो ये जो फैक्ट्रियाँ हैं वो क्या कर रही हैं, हवा और पानी में प्रदूषण फैला रही हैं। उन्नीस सौ चौरासी से पहले अभी तक ऐसा कोई कानून नहीं था जो इन फैक्ट्रियों को या कारखानों को रोके कि इस प्रकार के वो यहाँ पर जो प्रदूषण फैला रही है उसको ख़त्म करे। लेकिन उन्नीस सौ चौरासी में पर्यावरण से संबंधित एक कानून आया जिसने ये कहा कि पर्यावरण को बचाने के लिए कुछ ना कुछ कदम उठाने चाहिए। भोपाल गैस त्रासदी ने पर्यावरण के मुद्दों को अगली कतार में ला दिया। कई लाख ऐसे लोग कारखाने से निकली जहरीली गैस का शिकार बन गए थे जो इस कारखाने से किसी भी तरह जुड़े नहीं थे। इससे लोगों को यह एहसास हुआ कि मौजूदा कानून चाहे कितने भी कमज़ोर हों, वे केवल मजदूरों से ही संबंधित हैं। उनमें उन आम लोगों के अधिकारों पर ध्यान नहीं दिया गया जो औद्योगिक दुर्घटनाओं के कारण घायल होते हैं। पर्यावरणवादी कार्यकर्ताओं तथा अन्य लोगों के इस दबाव से निपटने के लिए भोपाल गैस त्रासदी के बाद भारत सरकार ने पर्यावरण के बारे में नए कानून बनाए। पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने के लिए प्रदूषण फैलाने वालों को ही जिम्मेदार माना जाने लगा। इसके पीछे समझ यह थी कि हमारे पर्यावरण पर अगली पीढ़ियों का भी हक बनता है और उसे केवल औद्योगिक विकास के लिए नष्ट नहीं किया जा सकता। अदालतों ने स्वस्थ पर्यावरण के अधिकार को जीवन के मौलिक अधिकार का हिस्सा बताते हुए कई महत्वपूर्ण फैसले दिए। सुभाष कुमार बनाम बिहार राज्य उन्नीस सौ इक्यानवे के मुकदमे में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि जीवन का अधिकार संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत एक मौलिक अधिकार है और इसमें प्रदूषण मुक्त हवा और पानी का अधिकार भी शामिल है। यह सरकार की जिम्मेदारी है कि वह प्रदूषण पर अंकुश लगाने, नदियों को साफ रखने और जो दोषी हैं उन पर भारी जुर्माना लगाने के लिए कानून और प्रक्रियाएं तय करे। लेकिन बच्चों, कई बार क्या होता है कि जब अदालत या न्यायालय कोई आदेश जारी करता है, खास करके जब हम बात कर रहे हैं पर्यावरण की, तो कई बार उससे ऐसा होता है कि कई लोगों की रोजी रोटी छीन जाती है।
क्या हुआ कि अदालत ने निर्देश, अदालत ने आदेश जारी किया कि दिल्ली के अंदर जितने भी छोटे मोटे उद्योग हैं जो रिहायशी इलाके में हैं, उनको या तो बंद कर दिया जाना चाहिए या किसी दूसरी जगह स्थानांतरित कर दिया जाना चाहिए ताकि जो दिल्ली का प्रदूषण है वो कम हो। ये काम तो कर दिया गया, बहुत से उद्योगों को बंद कर दिया गया और बहुत से उद्योगों को दूसरी जगह ले जाया गया। लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि जो उन उद्योगों में काम कर रहे थे जो मजदूर, उनकी रोजी रोटी पर कितना बुरा असर पड़ा होगा। उनको तो रोजी रोटी मिलनी बंद हो गई। अब उनके लिए ये संभव नहीं था कि सारे के सारे लोग वहाँ चले जाएँ जो इतनी दूर वहाँ पर उद्योग स्थापित किए गए हैं, वहाँ पर जाकर के काम करें। और इसके साथ साथ अगर वहाँ पर उद्योग गए हैं तो वहाँ भी तो प्रदूषण संबंधित कोई समस्याएं आई होंगी। भारत में पर्यावरणीय मुद्दों पर हुए ताज़ा अनुसंधानों से यह बात सामने आई है कि मध्य वर्ग के लोग पर्यावरण की चिंता तो करने लगे हैं, लेकिन वे अक्सर गरीबों की पीड़ा को ध्यान में नहीं रखते। इसलिए उनमें से बहुतों को यह तो समझ में आता है कि शहर को सुंदर बनाने के वास्ते बस्तियों को हटाना चाहिए या प्रदूषण फैलाने वाली फैक्ट्रियों को शहर के बाहर ले जाना चाहिए, लेकिन यह समझ में नहीं आता कि इससे बहुत सारे लोगों की रोजी रोटी भी खतरे में पड़ सकती है। जहां एक तरफ स्वच्छ पर्यावरण के बारे में जागरूकता बढ़ रही है, वहीं दूसरी तरफ मजदूरों की सुरक्षा के बारे में लोग ज़्यादा चिंता नहीं जता रहे हैं। तो बच्चों, इस प्रकार इस अध्याय में कैसे हमने देखा कि चाहे वह दफ्तर है, चाहे कार्यालय है या कोई कारखाना है, वहाँ पर क्या हो रहा है, लोगों का शोषण हो रहा है। और जो निजी कंपनियां हैं, जो व्यवसायी हैं, कारोबारी लोग हैं, वो उनका शोषण कर रहे हैं। और ऐसी स्थिति में सरकार की यह जिम्मेदारी बनती है कि वह आगे आए, कानून बनाए, कानूनों को लागू करे और उस पर निगरानी भी करे। लेकिन साथ-साथ केवल निजी कंपनियां और जो सरकार है उनके जरिए ये काम नहीं हो सकता। जो कुछ सामान्य लोग हैं, जो जनमानस है, वो भी आगे आए और निजी कंपनियों और सरकार पर दबाव डाले कि ये जो शोषण हो रहा है, चाहे वो पर्यावरण का हो रहा है या चाहे कारखानों में काम करने वाले लोगों का, उनके प्रति जागरूक हो और उन लोगों के लिए जो वहाँ पर काम कर रहे हैं और साथ में जो लोग उससे प्रभावित हो रहे हैं उनके लिए कुछ ना कुछ सुरक्षा इंतजाम पहले से ही करके रखे। तो बच्चों, इसी के साथ हमारा ये अध्याय समाप्त हुआ। उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ आया होगा। फिर भी आपने कितना जाना, कितना समझा, आइए हम उसको प्रश्न उत्तर के माध्यम से जानने का प्रयास करें। पहले हम बहुविकल्पी प्रश्न करेंगे। प्रश्न, भारतीय संविधान के अनुसार कितनी उम्र के बच्चों को किसी कारखाने या खदान या खतरनाक व्यवसाय में काम पर नहीं रखा जाएगा?
विकल्प हैं 12 साल से कम, 14 साल से कम, 15 साल से कम, 18 साल से कम। बिल्कुल सही, 14 साल से कम। प्रश्न, भोपाल गैस त्रासदी किस वर्ष हुई थी? विकल्प हैं 1980, 1982, 1984 और 1986। बिल्कुल सही, उन्नीस सौ चौरासी। प्रश्न तीन, जीवन का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत एक मौलिक अधिकार है? अनुच्छेद 21, अनुच्छेद 23, अनुच्छेद 24, अनुच्छेद 20। बिल्कुल सही, अनुच्छेद 21। प्रश्न चार, निजी कंपनियों के गलत तौर तरीकों को रोकने और सामाजिक न्याय प्रदान करने के लिए सरकार निम्न में से क्या कर सकती है? वह कानून बना सकती है, वह कानूनों को लागू कर सकती है, वह उन पर निगरानी रख सकती है। ये सभी बिल्कुल सही, पहले वाले तीनों ऑप्शन बिल्कुल सही हैं। प्रश्न पाँच, भोपाल स्थित यूनियन कार्बाइड कंपनी जहां पर मिथाइल आइसोसाइनेट या मिक गैस का रिसाव हुआ था, वो किस देश की थी? विकल्प हैं रूस, जर्मनी, अमेरिका, फ्रांस। बिल्कुल सही, ये अमेरिका की कंपनी थी। तो बच्चों, इसी के साथ हमारा ये अध्याय कानून और सामाजिक न्याय समाप्त होता है। उम्मीद है आपको समझ आया होगा। धन्यवाद। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें।